Good morning friends, Haryana state higher education counselling में रिक्रूटमेंट के लिए notification आया है और ये notification 22 दिसंबर को आया है और जो इसकी लास्ट डेट है वो 10 जनवरी है। तो अगर आप एलिजिबल हो तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। काफ़ी अच्छी सैलरी के साथ आपको यहाँ पर डेपुटेशन बेस पे और कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो है वैकेंसीज अवेलेबल होंगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो अप्लाई करने के लिए तो जान लेते हैं कि क्या क्या आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और किस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट notification है। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना न भूलें, क्योंकि इस पर आपको vacancies update, PhD admissions regarding और commerce subjects regarding important videos आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड होती रहती हैं। तो चलते हैं Haryana state higher education counselling की साइट पर और चेक करते हैं फुल डिटेल notification. ये notification आपको H S H E E C dot O R G dot पर भी आपको मिल जाएगा। तो अगर पहले ये जान लेते हैं कि किस पोस्ट की वैकेंसी है, फिर आपके लिए अगर इंटरेस्टेड हो आप अप्लाई करने के लिए तो उसको साइट से डाउनलोड कर सकते हो। तो चेक करते हैं इंफॉर्मेशन को। तो ये हमने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है। हरियाणा राज्य उच्च शिक्षा परिषद पंचकुला सेक्टर फोर के लिए जो है नोटि आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि यहाँ पर मेंशन है टेन जनवरी और जो notification आया है ये बाईस दिसंबर को आया है। हरियाणा राज्य उच्च शिक्षा परिषद में निम्नलिखित पदों के लिए संभावित एवं योग्य उम्मीदवारों के आवेदन आमंत्रित है। वरिष्ठ शैक्षणिक अन्वेषक एवं नियोजक के लिए एक प्रतिनियुक्ति पर और शैक्षणिक अन्वेषक एवं नियोजक प्रतिनियुक्ति कनिष्ठ शैक्षणिक अन्वेषक एवं नियोजक के लिए दो आरक्षित हैं सीधी भर्ती के लिए और इस ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। वेबसाइट यहाँ पर दी हुई है, अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हो तो H S H E C dot O R G पर ले सकते हो। Senior academic analytic and planner होता है, डेपुटेशन बेस पर आपकी अपॉइंटमेंट की जाएगी और junior academic analytic and planner की डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के बेस पर की जाएगी। एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है, डिटेल्स ऑफ तो यहाँ पर गिवन है, आप चेक कर सकते हो। जिसके लिए भी आप इंटरेस्टेड हो अप्लाई करने के लिए, उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो साइट पर आपको फुल गिवन मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के वन थाउजेंड अप्लीकेशन फ़ीस है और एससी, एस एसटी, पीडब्ल्यूडी और वुमेन एप्लीकेंट्स की कोई भी फ़ीस यहाँ पर नहीं लगेगी। तो अगर आप वुमेन एप्लीकेंट्स हो और आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो भी मैच करती है तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा, काफ़ी अच्छी पोस्ट है। तो ये नो पेज का फुल notification है। यहाँ पर इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया हुआ है जो आपको फिल करके सेंड करना है। So thank you so much. और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.